हेलो दोस्तों, अभी आधार कार्ड का एक नया अपडेट आया है। अब आधार कार्ड के साथ Mobile Number link करने के लिए कोई अपॉइंटमेंट बुक करना नहीं पड़ेगा, कहीं पर जाना नहीं पड़ेगा। आप घर बैठे ऑनलाइन के मदद से आधार कार्ड के साथ Mobile Number ऐड कर सकते हैं, वो भी बिल्कुल फ्री में। तो चलिए देख लेते हैं कैसे आप आधार कार्ड के साथ अपना Mobile Number link कर सकते हैं, वो भी बहुत ईजीली घर बैठे। आपको अपना मोबाइल ले लेना है, लेने के बाद कोई भी एक ब्राउज़र ओपन कर लेना है। मैं गूगल क्रोम ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद देखिए ये साइट आपको ओपन कर लेना है, I P P B, I P P B online, ये लिख के आपको सर्च करना है। I P P B online लिख के आपको सर्च कर लेना है। देखिए मैं दिखा देता हूँ I P P B online. तो इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक, पहले आपको डेस्कटॉप साइट कर लेना है। डेस्कटॉप साइट करने के बाद यहाँ पे देखिए फर्स्ट जो ऑप्शन आया है Indian post payment bank, Indian post payment bank personal, तो इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये साइट आपके सामने ओपन हो जाएगा। तो पहले इसको हम क्रॉस कर देते हैं। अब देखिए आपको जूम करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे जो जो सर्विसेज अवेलेबल है यहाँ पे दिखा रहा है। आपको जो चाहिए सर्विस रिक्वेस्ट, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद I P P B customer, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको देखिए यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन आ गया है। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन ढूंढ लेना है। तो दो जो आपको ढूंढ लेना है, दो ऑप्शन जो नया ऐड हुआ है, Aadhaar mobile update and child Aadhaar enrolment. Child Aadhaar enrolment है अगर आपके घर में बच्चा है पाँच साल से नीचे या पाँच साल से ऊपर जिसका आधार कार्ड नहीं हुआ है, तो इससे क्लिक करके आप आ, सब फिलअप करके आप आधार चाइल्ड आधार बना सकते हैं घर बैठे। और देखिए मैं आधार के साथ Mobile Number link करूँगा, तो इस पर टिक कर दिया। टिक करने के बाद जो फर्स्ट ऑप्शन है उस पर क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद मिस्टर मेल होगा तो मिस्टर, मिस, मिसेज मतलब जो मैरिड होगा, और नीचे जो ऑप्शन है अगर फीमेल होगा तो मैं मेल it's mister, मेरा नाम लिख दिया, नाम, लास्ट नेम और Mobile Number मैं फिलअप कर देता हूँ। Mobile Number, जो Mobile Number इसके साथ ऐड होगा वो Mobile Number ही आपको इसके साथ फिलअप करना है। मैं Mobile Number दे देता हूँ, जो मोबाइल ऐड होगा वो दे देना है। अब देखिए एड्रेस, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है यहाँ पे। तो एड्रेस फर्स्ट लाइन, तो फर्स्ट लाइन में आपका, आप अभी जहाँ पे रहते हैं आपका जो रिसेंट एड्रेस है वही एड्रेस आपको दे देना है। आप मान लीजिए आप वेस्ट बंगाल में बर्धमान, बर्धमान में रहते हैं लेकिन अभी कोलकाता में हैं, तो कोलकाता के एड्रेस ही आपको देना है। तो मैं फिल कर देता हूँ। एड्रेस फर्स्ट लाइन और सेकंड लाइन दोनों ही देना है। आप फर्स्ट लाइन में अपना स्ट्रीट नेम और सेकंड लाइन में पीएस दे सकते हैं।
तो एड्रेस दो लाइन फिलअप होने के बाद पिन कोड, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे पिन कोड देने के बाद देखिए मैं पिन कोड दे देता हूँ। पिन कोड देने के बाद यहाँ पे नियरेस्ट पोस्ट ऑफिस सिलेक्ट करने बोलेगा, तो मैं पिन कोड दे देता हूँ। पिन कोड देने के बाद नियरेस्ट पोस्ट ऑफिस सिलेक्ट करने बोल रहा है। देखिए तो मेरा यहाँ पे शो कर रहा है जो बालीटिगुड़ी यहाँ पे दे दिया। देने के बाद देखिए ये नीचे जो फॉर्म है ये ऑटोमेटिक फिलअप हो गया। हावड़ा ब्रांच देखिए, देखिए IPB branch, Howrah branch, division Howrah, regional South Bengal, circle West Bengal, state West Bengal. तो एनी स्पेसिफिक रिक्वेस्ट, तो आपको रिक्वेस्ट पे लिख देना है Aadhaar with mobile number link. लिख के बाद, लिखने के बाद सब ऊपर अच्छे से चेक करना है, उसके बाद इस पर टिक करना है। टिक करने के बाद देखिए जो कैप्चा टेक्स्ट वेरिफिकेशन जो है वो आपको यहाँ पे लिख देना है, लिख के सबमिट कर देना है। अगर आप पिन कोड देने के बाद जो ऑप्शन नीचे आ रहा था वहाँ पे क्लिक करने के बाद कुछ भी शो नहीं कर रहा है, मतलब आपके एरिया में ये सर्विस अवेलेबल नहीं है। अगर पोस्ट, पोस्ट, पिन कोड देने के बाद पोस्ट ऑफिस सिलेक्ट करने का ऑप्शन आ रहा है और बाकी नीचे ऑटोमेटिक फिल हो रहा है, मतलब आपके एरिया में ये सर्विस अवेलेबल हो गया है। इसके बाद ये सबमिट करने के बाद सात दिन बाद आपके घर में पोस्ट ऑफिस का एक आदमी आएगा, आके आपका आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर वेरिफिकेशन करके दे के जाएगा। हाँ, पोस्ट ऑफिस का जो चार्जेस है वो आपके आपसे ज़रूर लेगा। आप अगर आपके घर में चाइल्ड है, आपके आधार कार्ड अभी तक नहीं बना तो आप बना सकते हैं। ऐसे ही प्रोसेस है, ऐसे फिलअप कर देना है। उसके बाद सात दिनों के अंदर पोस्ट ऑफिस से लोग आपके घर में आदमी आएगा, आके आपका जो घर में बच्चा है उसको देख के आपका आधार कार्ड बना देगा। हाँ, पोस्ट ऑफिस का आदमी जो आएगा उसका जो एक चार्जेस है वो ज़रूर लेगा। चार्जेस यहाँ पे एप्लीकेबल है, वो आके आपका लिंक करने के बाद वो चार्जेस ज़रूर लेगा। तो इस रिलेटेड कुछ जानकारी चाहिए तो comment में ज़रूर बताना। तो वीडियो कैसा लगा comment में ज़रूर बताना। वीडियो अगर अच्छा लगा तो एक लाइक ज़रूर करना, ऐसे और वीडियो चाहिए तो चैनल सब्सक्राइब करके पास में बेल आइकन को बजा देना। मिलता है अगले वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहना, अच्छा रहना। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।